नमस्कार, capital TV Bihar देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, 2024 चुनाव को लेकर Lalu Prasad Yadav ने बड़ा मास्टर स्ट्रोक चल दिया है। बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि काराकाट से Lalu Prasad Yadav की बेटी Rohini Acharya चुनाव लड़ सकती है। काराकाट Rohini Acharya का ससुराल भी है, ऐसे में ये बड़ा दाव Rohini Acharya की तरफ से चला जा सकता है। और बड़ी बात और बड़ी खबर ये है कि jdu से सांसद महाबली सिंह वहां से सांसद है, ऐसे में ये Rohini Acharya का बड़ा दाव साबित हो सकता है। इससे जुड़ी तमाम बड़ी अपडेट के साथ मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं कैपिटल टीवी के editor in chief doctor Manish Kumar. सिर्फ खबरें हैं, चर्चाएं हैं, या वाकई में Rohini Acharya काराकाट से चुनाव लड़ेंगी?
देखिए, वो ससुराल गई हुई थी, कोई पारिवारिक फंक्शन था, मीडिया वालों ने पूछा तो उन्होंने कहा कि जनता अगर कहेगी, जनता अगर आवाज़ देगी, जनता अगर बोलेगी तो मैं जनता की आवाज़ सुनूंगी। भाई, राजनीति में कोई डायरेक्टली थोड़ी बोलता है। आपको चुनाव नहीं लड़ना, आप कहेंगे कि भाई हमें राजनीति से कोई लेना देना नहीं। लेकिन बेटी Rohini जो है ये सुर्खियों में क्यों थी और क्यों ये एक बहुत ही इमोशनल दांव है, नीतीश कुमार भी मना नहीं कर पाएंगे, कोई मना नहीं कर पाएगा। Lalu Yadav का हाल में किडनी ट्रांसप्लांट हुआ, Rohini Acharya वही बेटी हैं जिन्होंने अपनी किडनी अपने पिता को दी है। और इस बेटी ने अगर ये कह दिया कि काराकाट से मुझे चुनाव लड़ना है, कौन मना करेगा?
बिल्कुल नहीं।
आवाज इस चीज को समझिए, कोई Lalu Yadav भी नहीं मना कर पाएंगे, कोई मना नहीं कर सकेगा, नीतीश कुमार भी मना नहीं कर पाएंगे। लेकिन राजनीति तो बड़ी बेरहम चीज है। जैसे ये खबर आई, जिस तरीके से वो मीडिया में आया है मामला, jdu के अंदर बवाल मच गया। क्यों? काराकाट में अभी वर्तमान में jdu के सांसद हैं, मतलब jdu का वो सीट है और उस सीट के ऊपर RJD की तरफ से इस तरीके से हड़पने की कोशिश की जाएगी।
महाबली सिंह।
नीतीश कुमार को तो बेचैनी हो गई होगी, बेटी को मना भी नहीं कर पाएंगे, दावेदार भी प्रबल है, आपकी वो हैसियत नहीं है कि भाई आप Lalu Yadav के परिवार के लोगों को आप टिकट देने से मना कर दें और आपको टिकट देना पड़ा तो पार्टी के अंदर आप क्या मुंह दिखाएंगे? क्या आपकी अपनी सीट जहां आपका आपका अपना विधायक है वो आपके वो हाथ से, आपके सीट से, वो वो सीट जो है आपके हाथ से चला गया। क्या है इस सीट की खासियत, ये भी आप समझ लीजिए। ये काराकाट जो है बेसिकली ये छह इसके अंदर असेंबली कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूंसी है और इसमें अलग अलग जो तीन कॉन्स्टिट्यूंसी जो है वो रोहतास डिस्ट्रिक्ट से है और तीन जो है वो औरंगाबाद से है। जो लोग काराकाट को नहीं जानते हैं, आप ये समझ लीजिए देहरी ऑनसोन, दाऊदनगर, दाऊदनगर में ही इनकी इनका ससुराल है, वो इलाका है। अब रोहतास और औरंगाबाद वहां पे आपने ये कह दिया, यहां की जो डेमोग्राफी है उसको भी समझिए। दो लाख के आसपास वहां पे कुशवाहा है, कोयरी कास्ट, दो लाख के आसपास राजपूत भी हैं और दो लाख के आसपास राजपूत भी हैं। अब दिक्कत क्या है, सांसद तो जेडीयू का है लेकिन जो विधायक है वो RJD के हैं ज्यादातर, और एक छह में से एक जो है वो सीपीआई एमएल का है। और सीपीआई एमएल वाले भी जो कह रहे थे कि हमें कम से कम पांच सीट चाहिए, उसमें से काराकाट का भी नाम था, जो जिस सीट के ऊपर गठबंधन, ये जो महागठबंधन है उसके अलग अलग लोग जो दांव खेल रहे हैं, यहाँ पे एक सीपीआई एमएल का विधायक भी है, बाकी पांच वो RJD के हैं। तो आप ये समझिए राजपूतों का भी क्लेम है और उनका भी क्लेम है और कोयरी, लेकिन यहां का लीडर कौन है? यहां का लीडर है उपेंद्र कुशवाहा, वो अब महागठबंधन का हिस्सा नहीं है। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि काराकाट में आमना सामना होगा उपेंद्र कुशवाहा का लालू की बेटी Rohini Acharya से। और उपेंद्र कुशवाहा का ये ट्रेडिशनल सीट है। आपको मैं बता दूं, महाबल महाबली सिंह के पहले जो सांसद थे वो उपेंद्र कुशवाहा ही थे। 2009 में जो है पहली बार वहां पे 2008 में जो डिलिमिटेशन हुआ उस दौरान इस सीट को निकाला गया और 2009 में वहां जो चुनाव जो तमाम लोग जो जीते हैं तो वो उनका नाम इस तरीके से है, महाबली कुशवाहा 2009 में और 2014 में वहां से उपेंद्र कुशवाहा जीते थे। उपेंद्र कुशवाहा वहां से जीते और फिर 2019 में महाबली जो है फिर से वो जेडीयू की सीट से वो मिला था। लेकिन वोटेड वोट जो आया था 2019 में उपेंद्र कुशवाहा आरएलएसपी की तरफ से लड़े थे, मतलब जेडीयू एनडीए के बाहर से लड़े थे, फिर भी उनको तीन लाख तेरह हजार आठ सौ छियासी वोट्स मिले थे। वहीं महाबली सिंह को जो है वो तीन लाख अंठानवे हजार मतलब चौरासी हजार वोट से जेडीयू का उम्मीदवार जीता था, दोनों कुशवाहा। लेकिन जो समीकरण है कि अगर ती, दो तीन कुशवाहा वहां से खड़े हो गए तो इसका मतलब ये है कि जो सिटिंग सांसद है वो तो लड़ेगा ही, अगर जेडीयू टिकट नहीं देगी तो भी लड़ेगा। उपेंद्र कुशवाहा चूंकि अब ये एनडीए के हिस्सा में की तरफ से ये चुनाव लड़ेंगे तो उपेंद्र कुशवाहा भी लड़ेंगे, तो दो दो कुशवाहा हो जाएंगे, बड़े बड़े लीडर, एक सिटिंग और एक कुशवाहा का एक बड़ा नाम उपेंद्र कुशवाहा, दो लाख कुशवाहों की का वोट है और यादव भी दो लाख है, और Rohini यादव अगर वहां से चुनाव लड़ेंगी तो उनका जो है कुशवाहा वोट बटेगा, मुस्लिम वोट भी मिलेगा, मुस्लिम पॉपुलेशन भी बहुत है उस कंस्टिट्यूएंसी के अंदर। तो इसका मतलब यह है कि एक सेफ सीट Lalu Yadav की बेटी Rohini Acharya के लिए ये बनता दिख रहा है। जीत आसान नजर आ रही है कि अगर Lalu Yadav की बेटी वहां से लड़ती है तो वहां पे जीत जो है वो थोड़ी, और दूसरा एक फैक्टर ये भी है कि वहां की बहू है, तो वो बहुत सारी चीजें जो है वो Rohini Acharya के फेवर में जा रहा है। उपेंद्र कुशवाहा भी परेशान होंगे, लेकिन परेशानी सबसे ज्यादा नीतीश कुमार को है कि
तो नीतीश कुमार इस बात को एक्सेप्ट कर लेंगे?
उनके पास कोई चारा नहीं है, वो क्या कर सकते हैं? आप Lalu Yadav को मना तो नहीं कर सकते। और ये धीरे धीरे करके जैसे जैसे अब ये ये सारी खबरें कैसे आ रही हैं, अभी 19 तारीख को मीटिंग है, नीतीश कुमार बार बार कह रहे हैं कि भाई सीट शेयरिंग का फॉर्मूला उस पर फाइनल हो, कौन कहां कितने सीटों पर लड़ेगा, और जब आप ये फाइनल कर देंगे तब ये पता चलेगा कि भाई ये इंडी गठबंधन है भी या नहीं है। और उसके ठीक पहले Lalu Yadav जो है अपनी बेटी से इस तरह के बयान दिलवा देते हैं, भाई जो अगर नॉन पॉलिटिकल आदमी है, वो चुनाव नहीं लड़ना है तो आप कह देंगे कि भाई हमको राजनीति से कोई लेना देना नहीं है।
लेकिन वो राजनीति में तो बड़ा दिलचस्प रखती हैं, बहुत ज़्यादा एक्टिव रहती है, हर पॉलिटिकल इशू पे कमेंट करती रहती है, ट्विटर पे भी एक्टिव है, तो वो तो चुनाव लड़ेंगी।
देखिए, वो उनसे एक पत्रकारों ने पूछा तो उन्होंने ये कहा कि देखिए अभी तक तो मैं माँ बाप की बात सुनते आई हूँ, जनता की आवाज़ भी सुनूंगी, लेकिन ये हवा हवाई नहीं है क्योंकि हम अभी कोई ग्राउंड में हमने वर्क नहीं किया है। उन्होंने ये एक्सेप्ट किया कि काराकाट के अंदर जनता के बीच में जाकर के हमने वैसा कोई काम नहीं किया। तो वहां पास में साथ में उनके विधायक भी थे, उन्होंने कहा भाई आपके लिए तो ग्राउंड बना हुआ है, आप सोशल मीडिया पे इतने एक्टिव रहती हैं, आप हर पॉलिटिकल चीज के अंदर जो है बयान देती हैं, तो आपका एक पॉलिटिकल इमेज तो है ही, बहू अलग से है आप इस इलाके की। तो ये जो सारी चीजें हो रही है, मुझे लग रहा है Lalu Yadav ने एक बड़ा दाव खेला है, एक ऐसा दाव खेला है कि जिसके जरिए अब देखिए Lalu Yadav के परिवार से इसका मतलब चार पांच उम्मीदवार हो जाएंगे, Lalu Yadav के परिवार से चार पांच उम्मीदवार हो जाएंगे। Tejashwi Yadav ये चाहते हैं कि जो उनका जो बड़ा भाई है तेज प्रताप, वो भी चुनाव लड़े और दिल्ली जाए, Bihar में जो है वो राजनीति जो है वो पूरी कमान जो है वो हमारे हाथ में दी जाए, वो भी एक चल रहा है। एक और सिस्टर है, वो भी चुनाव लड़ना चाहती है। अब Rohini Acharya भी चुनाव लड़ना चाहती हैं, Rabri Devi भी चुनाव लड़ेंगे। चार पांच लोग जो है आप देखिए एक ही परिवार से वो चुनाव की तैयारी में है। अब ऐसे में Lalu Yadav की उम्र भी हो रही है, वो भी मना नहीं कर पाएंगे। सब लोग जो है पारिवारिक पार्टी में क्या होता है, सब हिस्सेदारी खोजता है कि भाई ऐसा तो नहीं कि सब कुछ बेटे को मिलेगा, बेटियों को कुछ नहीं मिलेगा। तो ये सारी चीजें मुझे लग रहा है कि एक बड़ा दाव Lalu Yadav की तरफ से खेला गया है, जिसमें नीतीश कुमार बुरी तरीके से फंस गए हैं।
धन्यवाद अपडेट के लिए। तो वैसे भी Lalu Yadav की दुलारी बेटी है Rohini Acharya, हर वक्त अपने पिता के साथ भी नजर आती हैं और ऐसे में बड़ा दाव Lalu Yadav की तरफ से चला गया है, जो नीतीश कुमार के लिए बहुत बड़ा झटका है। अब तक Rohini Acharya हालांकि हमेशा कहती रहती थी कि उन्हें पॉलिटिक्स में नहीं आना, राजनीति में उनकी कोई दिलचस्पी नहीं है, वो चुनाव नहीं लड़ेंगी, लेकिन अब उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए साफ साफ इशारा कर दिया है और बड़ी खबर यही सामने आ रही है कि काराकाट से Lalu Yadav की बेटी Rohini Acharya लोकसभा का चुनाव लड़ सकती है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, capital TV Bihar.